नमस्कार स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे फ़ंक्शंस की, ठीक है, कि सी के अंदर फ़ंक्शन क्या होते हैं, फ़ंक्शन का यूज़ हम कैसे करते हैं। ओके, देखिए फ़ंक्शन को जनरली सब प्रोग्राम्स भी कहा जाता है, ठीक है, इन्हें सब प्रोग्राम भी कहते हैं। ओके, सब प्रोग्राम यानी एक बड़ा प्रोग्राम होगा या हम कह सकते हैं एक जटिल प्रोग्राम जो होता है, तो उसकी जटिलता को या उसकी कॉम्प्लेक्सिटी को हम कैसे रिड्यूस करें, कैसे कम करें, तो हम क्या करते हैं, उस बड़े प्रोग्राम को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, भागों में तोड़ देते हैं, ठीक है। और वो सारे टुकड़े या वो सारे छोटे-छोटे प्रोग्राम आपस में मिलकर एक बड़े प्रोग्राम की जो आवश्यकता होती है उसको पूरा करते हैं। ओके, तो इस तरह से फ़ंक्शन के द्वारा हम किसी बड़े प्रोग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी को कम कर सकते हैं। ओके, और आसानी से वो वर्क हम डिवाइड करके हम हमारा एक जो भी मेन जो हमारा एम होता है उसे हम अचीव कर पाते हैं। ओके, तो यदि हम फ़ंक्शन की एक बात करें तो एक ब्लॉक डायग्राम की तरह से हम समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए ये आपका एक फ़ंक्शन हो गया, ठीक है, ये फ़ंक्शन जिसके अंदर आपने कुछ कोडिंग की है, कुछ स्टेटमेंट्स यहाँ पर लिखी है। फ़ंक्शन हमेशा आपसे इनपुट एक्सेप्ट करता है। ओके, वो इनपुट आपके एक से अधिक हो सकते हैं आपके, जैसे वन हो गया, टू हो गया और ये एन इनपुट आपके, है ना, ये इनपुट्स हो गए आपके यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे प्रोसेसिंग होने के बाद यानी कुछ ऑपरेशन परफॉर्म होंगे और यहाँ से आपको एक रिजल्ट मिलेगा, आउटपुट मिलेगा, ठीक है, इस तरह से। तो फ़ंक्शन हमेशा क्या करता है, आपसे इनपुट लेता है, है ना, मल्टीपल इनपुट लेता है आपका, और उन्हें प्रोसेस करके ऑपरेशन परफॉर्म करके कंप्यूटेशन करने के बाद वो आपको एक रिजल्ट प्रदान करता है। ओके, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि फ़ंक्शन क्या होता है, बहुत सारी इसमें स्टेटमेंट्स होती हैं, सेट ऑफ स्टेटमेंट, ठीक है, और वहाँ पे वो स्टेटमेंट्स के ऊपर क्या करते हैं, हम जो भी इनपुट देते हैं वो इनपुट उनके ऊपर कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, कुछ कंप्यूटेशन परफॉर्म करते हैं, गणनाएँ होती हैं और फिर उसे आउटपुट के रूप में यानी एक रिजल्ट प्रदान कर दिया जाता है। ओके, ऐसे तो हम इसके बारे में एक डेफिनेशन हम लिख लेते हैं अच्छी सी कि फंक्शन होता क्या है, कि a function is a set of statement, है ना, बहुत सारे स्टेटमेंट जिसमें आप कोडिंग वगैरह करेंगे उन सभी स्टेटमेंट का एक ग्रुप होगा, समूह होगा, ठीक है। तो set of statement that take inputs, है ना, जो इनपुट्स लेंगे आपसे किसके लिए होगा, that take input to some स्पेसिफिक, है ना, स्पेसिफिक कंप्यूटेशन कह सकते हैं, है ना, ऑपरेशन कह सकते हैं, ठीक है, specific computation and produce output, है ना, और आपको एक आउटपुट वहाँ पे प्रदान कर दिया जाता है, ठीक है। इस तरह से एक आउटपुट आपको वहाँ पे मिलता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि फंक्शन जो होता है, जैसे एक बार आपने किसी फंक्शन को बना दिया, उसका कोड लिख दिया, अब ज़रूरत पड़ने पर उस कोड को बार-बार आप यूज कर सकते हैं, यानी रीयूजेबिलिटी की फैसिलिटी आपको देता है। डेटा जो रिडंडेंसी होती है, डुप्लीकेसी जो होती है, उसे कम किया जा सकता है, ओके। तो फंक्शन के बारे में हम ये स्टेटमेंट भी दे सकते हैं कि फंक्शन प्रोवाइड, कि फंक्शन प्रोवाइड द फैसिलिटी, है ना, provide the facility of reusability, reusability of coding. कोई भी कोड को आप बार-बार यूज कर सकते हैं, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि ये रिडंडेंसी को कम करता है, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ मीन्स, इसका मीनिंग क्या हुआ, रिड्यूसिंग, कम करना, है ना, रिड्यूसिंग द कोड, है ना, रिडंडेंसी, ठीक है। रिडंडेंसी का मतलब होता है डुप्लीकेसी, कि बार-बार जो डुप्लीकेट कोड आ रहा है उसको कम करने में ये सहायक होता है, ओके। तो इस तरह से एक कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम को हम क्या कर सकते हैं, छोटे-छोटे भागों में, अ, तोड़ देते हैं और वो छोटे-छोटे भाग सारे सब प्रोग्राम्स या फंक्शन कहलाते हैं और वो सब अपना-अपना काम करके एक दूसरे को इनपुट आउटपुट देते रहते हैं और एक बड़े प्रोग्राम की जो भी वर्किंग होती है वो पूरा की जाती है, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम जो डिवाइडेड होता है छोटे भागों में वो सब प्रोग्राम होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम यानी एक जटिल प्रोग्राम, बहुत बड़ा प्रोग्राम, ठीक है, डिवाइडेड इनटू स्मॉल कोड, है ना, या स्मॉल प्रोग्राम्स, ठीक है, उन्हें हम कहते हैं नोन एज सब प्रोग्राम, ठीक है, या फंक्शन, ठीक है, सब प्रोग्राम या फंक्शन, ठीक है, एक दूसरे के सिनोनिमस हैं, प्राय सब शब्द कह सकते हैं, ओके। अब होता क्या है कि ये जो फंक्शन होता है, जैसा कि अपन, अ, बात करते हैं अपने प्रोग्राम जब लिखते हैं सी का, तो मेन फंक्शन होता है ना, तो हर सी के प्रोग्राम में एक मेन फंक्शन होता है और उस मेन फंक्शन को कॉल कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। कब? जब प्रोग्राम को यूजर चलाता है, ठीक है। तो प्रत्येक सी प्रोग्राम के अंतर्गत है ना, तो हम यहाँ पे बता सकते हैं कि एवरी सी प्रोग्राम, है ना, प्रत्येक सी प्रोग्राम में एक फंक्शन होता है मेन, है ना। तो every C program, uh, has a function, ठीक है। उस फंक्शन का नाम क्या हो गया, has a function called M A I N, लिखते हैं ना अपन मीन, है ना, तो मेन फंक्शन होता है, ठीक है। तो ये कब कॉल होता है, that is called, called by operating system, operating system के द्वारा कॉल होता है। और कब कॉल होता है, जब यूजर उसे प्रोग्राम को चलाता है, ठीक है, when a user run the program कौन सा प्रोग्राम? जो वो लिख रहा है, सोर्स प्रोग्राम जिसे उसने लिखा है अभी, है ना। तो उस प्रोग्राम को जैसे ही वो चलाता है ऑटोमेटिक मेन फ़ंक्शन को कॉल किया जाता है और मेन फ़ंक्शन वहाँ पे कॉल होके अपना काम करता है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर अपन ने बात की कि फ़ंक्शन इनपुट लेता है आपसे और आउटपुट देता है, तो ये वैल्यू रिटर्न कैसा दे रहा है, है ना। इंटीजर है, फ्लोट है, कैरेक्टर है, तो वो रिटर्न टाइप कहलाता है। तो हर फ़ंक्शन आपसे कोई ना कोई वैल्यू रिटर्न देता है, ठीक है। तो every function has a return type, है ना। हर फ़ंक्शन का एक रिटर्न टाइप होता है कि every function has a return type. अब वो रिटर्न टाइप क्या क्या हो सकता है? वो इंटीजर हो सकता है, फ्लोट हो सकता है, कैरेक्टर हो सकता है, या कुछ भी रिटर्न नहीं किया तो वॉइड होगा, है ना। कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा तो जनरली उसे वॉइड कहा जाता है, ओके। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि if function does not return any value, किसी भी तरह की वैल्यू रिटर्न नहीं करता है, any value, then void is used, है ना। वॉइड कीवर्ड होगा आपका वी ओ आई डी, है ना। तो void is used as a return type, as a return type, एक रिटर्न टाइप की तरह वहाँ पर वहाँ पे इसे यूज करेंगे। जब फ़ंक्शन आप बनाएँगे तो उसमें लास्ट में एक रिटर्न स्टेटमेंट होती है, है ना। कैसे देखिए, इसका एक सिंटैक्स आपको बता देता हूँ कि फ़ंक्शन हमेशा एक वैल्यू रिटर्न करेगा, तो जब आप इसे फ़ंक्शन को डिफाइन करेंगे तो रिटर्न टाइप यहाँ पे बताना पड़ेगा, ओके। फिर उसके बाद फ़ंक्शन का नाम आएगा जो एक वैलिड नेम होगा आपका, है ना, जैसे आइडेंटिफायर्स होते हैं वैसे। यहाँ पे फ़ंक्शन पैरामीटर्स लेगा आपसे, ठीक है, यदि नहीं देंगे तो वो यहाँ पर देने की ज़रूरत नहीं है। और ये फ़ंक्शन की बॉडी होगी, ठीक है, ये फ़ंक्शन की बॉडी होगी। इस फ़ंक्शन के अंदर उसके खुद के सारे वेरिएबल्स वगैरह बनाएँगे। अब ये क्या रिटर्न करेगा, तो एक कीवर्ड आएगा रिटर्न, है ना, और यहाँ पर आप जो भी वेरिएबल होगा उसका नाम लिखेंगे। अब यदि कोई फ़ंक्शन यहाँ पे कुछ भी रिटर्न नहीं करता तो यहाँ वॉइड लिखा जाएगा, ठीक है, और वॉइड लिखा जाएगा तो रिटर्न स्टेटमेंट वहाँ देने की आवश्यकता नहीं है, ओके। तो इस तरह से फ़ंक्शन क्या करता है, आपसे कोई भी पैरामीटर लेता है, उन पे प्रोसेसिंग करता है और प्रोसेसिंग करके एक वैल्यू आपको रिटर्न करता है, ओके। तो रिटर्न टाइप यहाँ पे देना ज़रूरी है। मान लीजिए किसी फ़ंक्शन में आपने रिटर्न टाइप दिया ही नहीं, ओके, और यहाँ पर रिटर्न है तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका रिटर्न टाइप इंट होता है, यानी इंटीजर तरह का वो वैल्यू रिटर्न करता है, ओके। तो ये आप जो भी फ़ंक्शन की जो मैंने आपके बारे में अभी बताया है फ़ंक्शन के बारे में तो उसे आप अच्छी तरह से समझें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसी को आगे बढ़ाएँगे, जिसमें हम देखेंगे फ़ंक्शन कितने प्रकार के होते हैं और उन फ़ंक्शन का और क्या क्या यूज़ होता है, ठीक है? तो इस वीडियो के अंदर आपको फ़ंक्शन के बारे में क्या होता है, फ़ंक्शन क्यों बनाते हैं, मेन फ़ंक्शन क्या होता है, उसका रिटर्न टाइप वगैरह क्या होते हैं, उसके बारे में मैंने आपको ये जानकारी देने की कोशिश की है, ठीक है? Thank you.